आए भुलाता है तो माया पती होगे और ये माया पती है तो तुम भी माया ये भी माया तो और माया क्या है याद रखना धन माया नहीं है आज तक जिसको तुम माया मानते थे आज परिभासा बदल जाएगी ना इस्तरी माया है ने पुरुष माया है न धन माया है न जमीन माया है न घरद्वार माया है न सामान माया है तो फिर माया है क्या तुम्हारा मन माया है जब तुम्हारे मन में धन के परती लोब आ जाता है धन का अभिमान आ जाता है ये अभिमान और लोब ही माया का असली रूप है काम और क्रोध ही माया का असली रूप है अभिमान और इरशा ही माया का असली रूप है धन्त और जिंदगी की जरूरत है और ग्रेस्थास्रम में नर नारी का संगम है ये माया नहीं है जब तुम काम, क्रोध, लोग, मोह, इरशा, देश और अभिमान में फस जाते हो असली माया का जाल तो यही है इस माया के जाल को तोड़ने के लिए सत्संग के ज्यान की तलवार किया हो सकता धन तो सब के बास है लेकिन जिनको धन के प्रतिलोब है तो समझो माया में फस है किसी के दो सो रुपे गिर गए तुमने पा लिया उठा लिया आकर इनाउंस करा दिया कि किसी का दो सो रुपे गिरा है ले लो तो समझ लो तुमने माया को जीत लिया और किसी के दो सो रुपे गिर गए तुमने उठा लिया जेम में रख लिया चुप चाप धर लिया किसी को नहीं बताया घर लेकर चले गए खुश हो रहे हो कि दो सुर रुपे मिल गए तो तुम समझो माया के गुलाम हो और माया में फस चुके हो क्योंकि तुमको लोब आ गया है ये लोब ही माया का असली रूप है जब तुम लोब को जीत लेते हो तो तुम माया जीत हो जाते हो और जब लोब में फस जाते हो तब तुम माया के गुलाम हो जाते हो अब कार में चलते हो ये गाड़ी घोड़ा माया नहीं है लेकिन गाड़ी का भीमान माया है अगर गाड़ी में बैट कर एठा रही है कि मेरे पास गाड़ी है तो समझ लो माया कि तुम कुलाओ गाड़ी की क्या जिंदगी है एक सेकंड में एक्सिडेंट हो जाए ना गाड़ी रहेगी ना गाड़ी में बैठने वाले रह जाएगे क्या अभी मान करते हो किसी गाओं में एक से छक था वो जब मोटर साइकिल पर चलता था या साइकिल पर चलता था तो थोड़ा गरदन एट कर चलता था तो गाओं की लोग बहुत दुखी होते थे तो मेरे से गाओं की लोगों ने बताया कि ये गरदन एट कर चलता है तो हमने का अपनी गरदन एटता है कि तुम्हारी एट ता है तो बोले अपनी एट कर चलता है तो हमने का तुम्हें क्या दिक्कत है फिर बोले हमें दिक्कत है हम देख नहीं सकते सही नहीं सकते तो मेंने का फिर उसकी गरदन तरब नजर क्यों डालते है मत देखो बोले सामने निकलता तो नजर पड़ी ही इह इंकार दूसरा आदवी देख नहीं सकता, सह नहीं सकता है लेकिन नम्रता सब को प्री होती है मैं निवेदन करूगा बच्चे को सभी गोद उठाना चाहते क्यों? क्योंकि बच्चा बिनम्र होता है, शरल होता है इसलिए बच्चे को गोद में लेते हैं मैना पंची, उसका नाम है मैना मैना कारत होता है, मैं कुछ नहीं हूँ तो इसको लोग पिंजडे में पाल कर दर्शन करते, वहीं खिलाते भी लेकिन बकरी जो मैं में करती है मैं हों, मैं, मैं तो इसका गला काट कर इसको खा जाते हैं इसलिए एंकार करने वाले लोग किशी को पसंद नहीं आते हैं और एंकार को छोड़ कर बिनम्र जीने वाले लोग सब को पसंद आते हैं महाराज स्री राम की बिनम्रता दंडवत प्रणाम करते हैं भरद्वाज रिशी को भरद्वाज पूशते हैं आपका परिचे क्या है भगवान स्री राम कहते है मैं महाराजा दसरत पुत्र राम हूँ अविध्या से आया हूँ अच्छा तुम राम हो नाम सुन चुका हूँ ये साथ में और कौन है ये मेरा अनुज भ्राता लच्छिमन मेरा भाई है और ये नारी कौन है साथ में ये मेरी भार्या सीता जी है ये मेरी भार्या है भार्या शब्द का प्रियोग किया है शब्द कहां क्या कब कैसे बोलना चाहिए शब्द का भी बहुत बड़ा प्रभाव होता है शब्द समारे बोलिये शब्द के हाथ न पाऊं एक शब्द योसद करे एक शब्द करे घाऊं मैं निवेदन करूँगा घर में पहली बात कम बोलना चाहिए दूसरी बात घर में दूसरों कोई भी सुनना चाहिए तीसरी बाद अपने घर में थोड़ा समय भी देना चाहिए ध्यान रखना कम से कम 24 घंटे में मुके सम्वानी जो भारत के बहुत बड़े उद्दोग पती है एक घंटा साम को रात में और एक घंटा दिन में अपनी फेमिली के उपर देते हैं फेमिली को टाइम देते हैं बात करते हैं प्रेम करते हैं इसलिए उनकी जिन्दगी में थोड़ा साम्ती जादा रहती है समय दीजी अपने बच्चों के लिए भी अपनी वाइप को भी समय दीजी इतना धन कमाने की धुन भी न लग जाए कि वाइप से मिल ही न सको जिन के लिए धन कमा रहे हो जरा उनके पास बैठो भी तो जिन के लिए धन कमा रहे हो उन बच्चों को जरा संसकार भी तो दो जिस परिवार के लिए धन कमा रहे हो उस परिवार के साथ बेट करके प्रेम प्रसंग की चर्चाए भी तो कुर कोटा में एलेन कोचिंग सेंटर के मालिक गोबिन्द महेशुरी हमारे आश्रम पर आए कहने लगे रात में 7 बजे से 8 बजे तक हमारे घर में एक गंटे या आधा गंटे का भजन होता है सभी इस्थियां भी बैठती हैं हम चारों भाई बैठते हैं बतीजे बेटते हैं बेटा बेटी बेटते हैं एक एक सब लोग भजन गाते हैं मिल कर गाते हैं ढोल बजा कर गाते हैं और उसके बाद सब साथ में भोजन करते हैं फिर सोजाते हैं सोचिए अब उनके पास में करीब करीब एक लाख दो लाख धाई लाख विद्यार्थी पढ़ रहे हैं एक विद्यार्थी की फीस देड़ लाख रुपिय और दो धाई लाख विद्यार्थी पढ़ रहे हैं और उस कितना विजी रहते होंगे आप सोचो थोड़ा सा, फिर भी समय निकाल कर परिवार के साथ एक गंटे बैठ कर भजन भी करते हैं, भक्ती के गीत गाते हैं, परिवार से बात भी करते हैं, जो बेकती परिवार के साथ नहीं बैठेगा, याद रखना उसका परिवार बह मेरी गुर्देव सुनाते थे कि एक परिवार का मालिक घर में आया घर का मालिक था तो इसका छोटा सा बेटा साथ-ाठ साल की उमर का दोड़ करके उस घर मालिक यनि अपने पिता जी के पेरों में लिपट गया तो पिता जी ने अपने हाथों से उसको जिड़क दिया बोले तू हट मैं बहुत भीजी हूँ और तू बीच में बाधा डालता है तो बच्चे का मन दुखी हो गया कि मैं अपने पिता जी को लिपट गया प्रेम करने के लिए उन्हों ने जिड़क दिया अंदर जाकर के बेडरोम में बच्चा दस मिनिट बेठा रहा और फिर अंदर से आया पिता जी को एक गिलास पानी पिलाया और कहा पिता जी एक बात मैं पूछना चाहता हूँ पूछो बेटा क्या पूछना चाहता हूँ आप एक घंटे में कितने रुपीय कमाते हो तो जिसके बापने कहा हमें एक घंटे में 100 रुपीय प्राफेट कमाता हूँ तो पिता जी क्या पचास रुपी मुझको उधार दे दोगे तो क्या करेगा बार बार पेशा मांगता है बले नहीं आज दे दो उधार ले रहा हूँ अभी तक तो लेता था उधार नहीं लेता था वापस लटाने के लिए नहीं अब वापस लटाऊँगा पचास रुपी निकाल कर पिताजी ने दिया वो बच्चा पचास रुपी लेकर के कमरे में गया और वहां उसके पास में एक गोलक था मिट्टी का गोलक होता ना कुम्बकार लोग बनाते जिसको रुपीय डालते हैं उसमें छेंद होता है उस गोलक को उसने फोड़ा और उसमें से एक रुपिया दो रुपिया रखा था वो सब निकाला तो गिना काउंटिंग किया तो पचास रुपिय निकला पचास रूपी वो और पचास रूपी जो उधार लिया था दोनों मिला कर सौ रूपी बनाया और एक ठैली में बान्ध कर लाकर अपने पिता जी के सामने रखा कि पिता जी तुम एक घंडे में सौ रूपी प्राफिट कमाते हो मैं आपको सौ रूपी देता हूँ आपको शो रुपी देता हूँ ताकि एक घंटा मेरे उपर भी खर्च कीजिए। इसका पिता हसने लगा कि कितनी दूर से इस छोटे बच्चे ने हमको समझाया है। कभी कभी छोटे छोटे बच्चे भी बड़ी उमरवालों को समझा देते हैं। कभी-कभी बेटियां अपने मा को भी समझा देती हैं, कभी-कभी बहुई अपने साज ससुर को भी समझाती हैं, और कभी-कभी आपकी धरम पत्नी आपको समझाती हैं, और कभी आप पूरी परिवार को समझाते हो, याद रखना ये संसार समझने और समझाने से ही चलता है, अ प्रेम की चर्चा करने का वक्त भी नहीं निकला आपस में हिल मिलकर रहने की कला नहीं आई तो घर भले सोने का महल हो लेकिन वहा सुख शांती नहीं रहती है परस्पर का प्रेम ही सुख को जनम देता है परस्पर का आनंद में प्रेम घर को स्वर्ग बना देता है इसलिए प भाइ अच्छर प्रेम का पढ़ेश्व पंडित होए, पोथी पढ़ेपढ़ जगमवा पंडित हुआ ना कोई यह धाइ अच्छर प्रेम के बड़े महत्वपुरून है आज आपकी पतनी आपके साथ रहती है तो प्रेम के कारण ही तो रहती है जिस दिन प्रेम तूट जाएगा उस दिन वो गठरी लेकर बिदा हो जाएगी और माईके चली जाएगी अब माईके से भी प्रेम तूट जाएगी तो फिर बनारस चली जाएगी तुम्हारा जब घर से प्रेम तूट जाता है तो घर छोड़ कर तुम चले जाते हो प्रेम ही आदमी को आदमी से बांध कर रखता है प्रेम ही शंगठन को बांध कर रखता है प्रेम एक ऐसी डोरी है जिसमें करोड़ों लोग नहीं पुरा वर्ड बना रहता है अब प्रेम की प्रभाव को समझे आप कितना ही धन कमा लो कितना ही मकान बना लो कितनी गाड़ियां लेलो लेकिन अगर परश्पर में रागद्वेस है प्रेम नहीं है तो आपके घर में शुक नहीं रहेगा रागद्वेस को मिटाईए स्री कृष्ण कहते है रागद्वेस बियुकतेस्त विश्यान इंद्रिय इश्यरन आतम बश्यर विधे आतमा प्रशादम अधिगच्छती रागद्वेस से मुक्त हो जाओ रागद्वेस होता क्या है इसकी परिभासा को भी समझो राग माने होता है चिपक जाना राग माने होता है वहां से उखड जाना राग माने होता है किसी की मोह में पढ़ जाड़ा और द्वेस का मतलब होता है किसी से नफरत कर लेगा जब तुम कहते हो इस आदमी को मैं देखता हूं तो मेरा खून खौल जाता है जब तुम कभी कभी कहते हो ये सामने पढ़ता है तो मेरा खुन एक तोला जल जाता है यही द्वेस है इसका नाम द्वेस की आग है और जब तुम कहते हो उनको जब तक मैं देख नहीं लेता हो तब तक मुझे सकुन नहीं मिलता है इसी का नाम राग है ये राग है उसमें तुम चिपक गए हो राग भी अंधा कर देता है द्वेश भी अंधा कर देता है बाहर की आँखों से अंधा होना उतना खतरनाक नहीं है जितना किशी के मोह में अंधा होना नफरत में अंधा होना राग द्वेश में अंधा होना ये बहुत खतरनाक है, मैं निवेदन करूगा, महाराजा धिराज धरतराष्ट अंधे थे, सब लोग कहते हैं कि वो अंधे थे, लेकिन राजा धरतराष्ट आखों से भी अंधे थे, और भीतर से भी अंधे थे, क्योंकि दुरियोधन के मोह में भी अंधे थे, दुरियोधन के मो मोह में पढ़ करके पंडों को हिश्चा नहीं दे रहे हैं पंडों से द्वेश कर रहे हैं क्रपाचारी गुरू के हाँ जब पंडों पढ़ने जाते हैं तो महाराजा धिराज ध्रतराष्ट क्रपाचारी गुरू को अपने लाज दर्वार में बुला लेते हैं ताकि वो पढ न सके इतना द्वेश बाथा उनके उनके और दुरियोधन के राग में पढ़कर के दुरियोधन के मोह में कौरों के मोह में अन्याए अनिती और बेइमानी का कारी कर रहे है ये राग तुमसे अन्याए कराता है अनिती कराता है ये द्वेश तुम्हारे द्वारा किसी को दु दूसरी बहु से बिलकुल प्रेब नहीं दूसरी बहु रोती है कि सासु हमसे प्रेब नहीं करती है और जो पहली बहु है वो हसती है कि सासु बहुत बेकूप है हमी को मानती है वो भी जानती है सासु गलत कर रही है क्योंकि बेलेंस बनाई ये दोनों बहुएं आखिर हैं त आत्मा का किसी से कोई रिस्ता नहीं है अब ये सब करम बिगाड़ो तो इसका फल तुमको अगले जनम में भोगना पड़ेगा सासू को बैलेंस में रहना चाहिए गुरू को भी बैलेंस में रहना चाहिए बाप को बैलेंस में रहना चाहिए कितने बाप एक बेटे को पूरी प्रोपरटी दे देते है और दूसरे को कुछ नहीं देते है और कहते हैं जम तक जिंदर होगा दोंगा कुछ नहीं तो क्या करें फिर बेटा तुमको मार ड़े तब ले ले ये सब क्या बाते कर रहे हो और न्याई की किसके मोह में डूबे हुए हो किसे नफरत कर रहे हो सब जगत आपका ही है कौन है अपना कौन पराया